सीरल जाना न दिल से दूर में कंगना यानी की सारा खान आई है शो में राविश से अपना पूरा आना बदला पूरा करने के लिए सीरल जाना न दिल से दूर में अब एक नया ट्विस्ट आने वाला है शो में आपने देखा कि राविश एक भागी हुई दुलहन को घर ले आता है और घर लाकर वो उसकी जान भी बचाता है और राविश उस लड़की के लिए बहुत जादा परिशान रहने लग गया है कंगना भी आराम से राविश के घर में रह रह रहे है बाकी लोगों की तरह लेकिन किसी को नहीं है पता कि कंगना ने राविश की लाइफ में एंट्री कुछ इडन इंटेंशन के साथ ली है राविश को कंगना की intention के बारे में कुछ भी नहीं पता है और विवदा को कंगना राविश के लिए पसंद आ गई है और वो उसको कंगना के नाम से tease भी करती है राविश के मन में भी कंगना के लिए feelings आने शुरू हो गई है लेकिन कंगना के मन में feelings तो है लेकिन बहुत ही जादा डेंजरस हाला कि अतर को कंगना पर डाउट होता है और उसने ये बात विवधा से भी की है क्यों उसे ऐसे किसी और पर इतना जल्दी विश्वास नहीं करना चाहिए लेकिन विवधा ने अतर की बात नहीं सुनी गुट्टी को कंगना और राविश को एक साथ देखकर काफी जेलस फिल होता है और कंगना ने लिये राविश की लाइफ में एंट्री कुछ हिडन इंटेशन के साथ जिहां कंगना राविश को बरवात करना चाहती है वो उसकी बहुत पुरानी दुश्मन है अब देखते हैं कि कंगना ये सब कैसे करती है वैली शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए सब सीरल जाना न दिल से दूर में कंगना यानी की सारा खान आई है शो में राविश से अपना पुराना बदला पूरा करने के लिए सीरल जाना न दिल से दूर में अब एक नया ट्विस्ट आने वाला है शो में आपने देखा कि राविश एक भागे हुई दुलहन को घर ले आता है और घर लाकर वो उसकी जान भी बचाता है और राविश उस लड़की के लिए बहुत जादा परिशान रहने लग गया है कंगना भी आराम से राविश के घर में रह रहे हैं बाकी लोगों की तरह लेकिन किसी को नहीं है पता कि कंगना ने राविश की लाइफ में एंट्री कुछ हिडिन इंटेंशन के साथ ली है के बात विवधा से भी की है कि उसे ऐसे किसी और पर इतना जल्दी विश्वास नहीं करना चाहिए लेकिन विवधा ने अतर की बात नहीं सुनी गुट्टी को कंगना और राविश को एक साथ देखकर काफी जेलस फिल होता है और कंगना ने लिए राविश की लाइफ में एंट्री कुछ हिडन इंटेंशन के साथ जिहां कंगना राविश को बरवात करना चाहती है वो उसकी बहुत पुरानी दुश्मन है अब देखते हैं कि कंगना ये सब क्या से करती है वेले शो से जुड़ी सारे अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सबस्क्राइब